नमस्कार दोस्तों, एकदम से मुंह में घुल जाने वाली हलवा का रेसिपी है। इसको बनाना बहुत इजी है और इतना परफेक्ट बनेगा, इसके सामने हलवाई भी फेल हो जाएगा। एक बार इसे बनाइएगा तो बार बार बनाने का मन करेगा। बहुत खास हलवा बना है दोस्तों, एकदम गुरुद्वारे के प्रसाद से कम नहीं है और स्वाद से इतना खास है कि खाने के बाद कहेंगे आप लोग। तो इस आइडिया से ज़रूर बनाइएगा, इजी तरीका रहेगा, बिल्कुल कम समय लगेगा, एकदम परफेक्ट बेसन का हलवा बन के रेडी हो जाएगा। चलिए मैं चलती हूँ अभी इसे बताने। चैनल पे बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नए होंगे तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। चूल्हा ऑन करके कढ़ाई बैठाइए। कढ़ाई गर्म होने पर इसमें घी डलाएगा। अब एक कप बेसन है जिसका माप है 240 ग्राम और बड़ा चम्मच से एक चम्मच घी। एक घर का घी है, देसी घी है, चाहे तो आप मार्केट वाला भी ले सकते हैं। अब घी हल्का सा गर्म हो जाएगा, ज़्यादा गर्म नहीं, तब इस बेसन को डाल करके और भूनना है। बहुत बढ़िया से उलट पलट करके इसे बढ़िया से भून लेना है, जिसे इसका कलर थोड़ा अलग हो जाएगा। एक कप बेसन में एक कप घी बहुत बढ़िया से मिक्स होके बढ़िया से भुनाएगा दोस्तों। और बेसन का हलवा खास होता है भुनाने के बाद। अगर बेसन बढ़िया से भुना गया तो बहुत बढ़िया परफेक्ट हलवा बन के हो जाएगा तैयार, जिसको बनाते बनाते ही खाने का मन करेगा आप लोग को। देखिए कितना बढ़िया कलर हो गया बेसन का। इस तरह से बेसन भुनिएगा और बेसन का हलवा बनाइएगा, बहुत खास बनेगा स्वाद के साथ, एकदम ज़बरदस्त हलवा बनने वाला है। तो इतना ही फ्राई करना होगा आप लोग को। उसके बाद पहले पानी डालिए, एक गिलास के अंदाज पानी डालिएगा एक कप बेसन में, और पानी डाल के चला लीजिए, थोड़ा घुला मिला लीजिए। उसके बाद हाफ कप उसी कप से चीनी, एक कप में बेसन था उसी कप से है हाफ कप चीनी। अब इसको डाल करके मीडियम फ्लेम आंच रख के और बढ़िया से मिला जुला करके पकाना है। पाँच से छः मिनट तक पकेगा दोस्तों चीनी डालने के बाद। उसके बाद एकदम से परफेक्ट दिखने लगेगा। वीडियो पे बने रहिए, देखिएगा कितना ज़बरदस्त ये हलवा का रेसिपी बना है। तो इस आइडिया से अगर आप लोग नहीं बनाते होंगे हलवा तो इसी आइडिया से बनाइएगा, बहुत बढ़िया बनेगा और झटपट बनेगा, कोई ताम झाम वाला मेहनत भी नहीं लगेगा। अब थोड़ा हलवा पक गया है, कलर चेंज हो गया है, तब छोटा चम्मच से एक चम्मच घी ऊपर से और डालिए। और घी डालने के बाद में अभी और उलट पलट करके लो फ्लेम पे एक से दो मिनट और पकाना है।
जिसे कढ़ाई छोड़ देगा बहुत बढ़िया से। तब समझ जाइए हलवा पक के हो गया है रेडी। बिना गांठ वाँठ वाला हलवा एकदम झटपट बनने वाला आइडिया बता रही हूँ। इस तरह से अगर बनाइएगा तो एकदम से झटपट बनेगा दोस्तों, मुंह में घुल जाने वाला ये रेसिपी है। कोई ताम झाम मेहनत नहीं लगेगा इसमें। आप देख ही रहे हैं कितना कम समय में और कितना झटपट ये हलवा बन के हो गया है रेडी। देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है दोस्तों, मिठाई भी फेल हो जाएगा इस हलवा के स्वाद के आगे। तो इस तरह से ज़रूर बनाइएगा आप लोग हलवा। हमें सपोर्ट कीजिए, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी तक सब्सक्राइब ना किए हैं तो करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आएगी तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। देखिए कितना बढ़िया हलवा बना हुआ है। हलवा को बनाते बनाते ही लोग इसका सेंटेड गंध से बोलेंगे कि अभी खाएंगे, इतना टेस्टी हलवा है जो देखने से इतना खास लग रहा है, खाने से लगेगा कैसा। इस तरह से हलवा ज़रूर बनाइएगा आप लोग। देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है, एकदम परफेक्ट हलवा का रेसिपी है, इजी तरीका है। इसको खाने के बाद सभी मेहमान तारीफ ही तारीफ करेंगे। Facebook page पे अगर देखते होंगे हमारा वीडियो तो फॉलो करना ना भूलिएगा। Bye bye.